Hello friends, welcome to SSC maker. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम General Awareness के इंपॉर्टेंट टॉप 20 एमसीक्यू डिटेल में डिस्कस करेंगे। यह General Awareness की सीरीज़ का पार्ट 119 है, जो कि आपके आने वाले railway NTPC, group D, SSC CGL, CHSL, MTS bank और ऑल एग्जाम्स के लिए हेल्पफुल है। ये क्वेश्चन हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बार बार पूछे जाते हैं और बार बार रिपीट होते हैं। सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट भी जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। उससे पहले दोस्तों आज का थॉट जान लेते हैं। आज का थॉट है, victory and defeat are a part of life which are to be viewed by equanimity. दोस्तों इसका मतलब ये है कि विजय और हार जीवन का एक हिस्सा है जिसे समानता के साथ देखा जाना चाहिए। याद रखिएगा दोस्तों। तो दोस्तों हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस संधि के परिणाम स्वरूप तृतीय एंग्लो मैसूर युद्ध समाप्त हो गया था? बताइए। तो दोस्तों वह संधि थी श्रीरंगपट्टनम की संधि। ओके दोस्तों, तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध जो है मार्च 1792 में श्रीरंगपट्टनम की संधि से समाप्त हुआ था और इस संधि में जो है अंग्रेजों की ओर से कॉर्नवालिस तथा मैसूर से टीपू सुल्तान शामिल थे। इसके अनुसार जो है दोस्तों टीपू को अपने राज्य का जो लगभग आधा भाग था अंग्रेज़ों तथा उनके साथियों को देना पड़ा और साथ ही युद्ध के हर्जाने के रूप में टीपू को 3 करोड़ रुपए अंग्रेज़ों को देना था। और श्रीरंगपट्टनम की संधि में यह शामिल था कि जब तक टीपू 3 करोड़ रुपए नहीं देगा तब तक उसके दो पुत्र अंग्रेज़ों के कब्जे में रहेंगे। और कॉर्नवालिस ने इस संधि को, इस संधि के बाद उन्होंने ये टिप्पणी की थी, हमारे अपने शत्रु को प्रभावशाली ढंग से पंगु बना दिया गया है तथा साथियों को भी शक्तिशाली नहीं बनने दिया। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चिलियावाला युद्ध कब लड़ा गया था? बताइए दोस्तों। तो वह लड़ा गया था 1849 में। ओके दोस्तों, चिलियावाला जो युद्ध है 13 जनवरी अठारह सौ उनचास को हुआ था और इस युद्ध में जो है अंग्रेजी सेना का नेतृत्व जनरल ऑफ ने किया और सिख सेना शेर सिंह के नेतृत्व में लड़ी। ये युद्ध जो था दोस्तों अनिर्णीत समाप्त हुआ, ठीक है। और इस युद्ध के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था बताइए? तो दोस्तों वह था लॉर्ड डलहौजी। याद रखिएगा। और दोस्तों ये वीडियो शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आप सभी जानते हैं sharing is the best way of learning, तो शेयर ज़रूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ब्रिटिश द्वारा प्लासी युद्ध किसके नेतृत्व में लड़ा गया था? तो दोस्तों उनका नाम है रॉबर्ट क्लाइव। ओके, प्लासी का जो युद्ध है 23 जून 1757 को हुआ था और इस युद्ध में रॉबर्ट क्लाइव के नेतृत्व में अंग्रेज़ों ने बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला को पराजित किया। और प्लासी यानी जो वर्तमान में प्लासी है इसका नाम, इसका जो युद्ध था मैदान पश्चिम बंगाल राज्य के नदिया जिले में भगीरथी नदी के किनारे हुआ था। याद रखिएगा दोस्तों, कहाँ पे स्थित है? भगीरथी नदी के किनारे पर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आधुनिक भारतीय नवजागृति का जनक किसे माना जाता है? बताइए उनका नाम क्या है? तो दोस्तों वह है राजा राम मोहन राय। ठीक है दोस्तों, राजा राम मोहन राय जो है प्रथम भारतीय थे जिन्होंने सबसे पहले भारतीय समाज में व्याप्त बुराइयों के विरोध में आंदोलन चलाया और उनके नवीन विचारों के कारण ही जो है 19वीं शताब्दी में पुनर्जागरण का उदय हुआ था। राजा राम मोहन राय ने जो है भारतीय पुनर्जागरण का पिता, ठीक है, इनको जो है और भारतीय राष्ट्रवाद का पैगंबर, अतीत और भविष्य के मध्य सेतु, भारतीय राष्ट्रवाद का जनक, आधुनिक भारत का पिता और प्रथम आधुनिक पुरुष और युगदूत इनको कहा जाता है। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत में पश्चिमी शिक्षा एवं अंग्रेजी भाषा शुरू करने की वकालत किसने की थी? दोस्तों ये वकालत है, करेक्ट कर लीजिएगा इसको। दोस्तों ये जो था किसने किया था बताइए? तो उनका नाम है दोस्तों राजा राम मोहन राय। ठीक है, शिक्षा के क्षेत्र में जो है राजा राम मोहन राय अंग्रेजी शिक्षा के पक्षधर थे। उनके अनुसार जो है एक उदारवादी पाश्चात्य शिक्षा ही अज्ञान के अंधकार से हमें निकाल सकती है और भारतीयों को देश के प्रशासन में भाग दिला सकती है। इसी भावना से प्रेरित होकर उन्होंने जो है लॉर्ड हैमस्टन को लिखा था कि यदि अंग्रेज संसद की यह इच्छा है कि भारत अंधकार में रहे तो संस्कृत शिक्षा से उत्तम कुछ नहीं हो सकता, परंतु सरकार का जो उद्देश्य है भारतीय लोगों को अच्छा बनाना है, अतएव जो है सरकार को एक उदारवादी शिक्षा का प्रसार करना चाहिए जिसमें गणित, सामान्य दर्शन, रसायन शास्त्र, शरीर रचना तथा अन्य जो लाभदायक विज्ञान है सम्मिलित हो और निश्चित धनराशि से विदेशों से कुछ विद्वान भर्ती किए जाएं और यहाँ विद्यालय खोले जाएं। ये किन्होंने कहा था दोस्तों? ये रिक्वेस्ट की थी राजा राम मोहन राय ने। किससे की थी? लॉर्ड हैमहर्स्ट से। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रेड डेटा बुक जिसे लाल सूची भी कहा जाता है क्या है? बताइए दोस्तों। तो दोस्तों वह है जानवरों, पौधों आदि की दुर्लभ और लुप्तप्राय प्रजातियों का ब्यौरा वार दस्तावेज। याद रखिएगा दोस्तों, रेड बुक जो डाटा बुक है जिसे लाल सूची भी कहा जाता है, जानवरों, पौधों आदि की जो दुर्लभ और लुप्तप्राय प्रजातियां हैं उनका ब्यौरेवार दस्तावेज है और ये जो है वर्ष 1964 में स्थापित की गई थी। इसमें क्या था? लुप्तप्राय प्रजातियों की तीन श्रेणियां हैं, गंभीर रूप से संकटग्रस्त यानी क्रिटिकली एंडेंजर्ड, संकटग्रस्त एंडेंजर्ड, ठीक है, और अति संवेदनशील यानी वनरेबल। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मदुरै शहर किस नदी के तट पर स्थित है? तो दोस्तों वह है वेगाई पन्नार, ठीक है, यहाँ पर है। मदुरै शहर जो है वेगाई नदी के किनारे पर स्थित है और ये तमिलनाडु राज्य का एक प्रमुख शहर है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एशिया का सबसे पुराना तेल उत्पादक क्षेत्र कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों वह है असम में। ओके, एशिया का जो सबसे पुराना तेल उत्पादक क्षेत्र है भारत के असम राज्य में स्थित है। असम में स्थित डिगबोई एशिया का पहला उत्खनित होने वाला जो है तेल कुआं है और यह पहली रिफाइनरी की शुरुआत कब हुई थी दोस्तों बताइए? 1901 में। और ये विश्व का भी सबसे पुराना तेल क्षेत्र माना जाता है, याद रखिएगा। और दोस्तों ये वीडियो कैसे लगा बताइएगा ज़रूर। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो SSC MAKER को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कुंडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र कौन से राज्य में स्थित है? बताइए दोस्तों। तो वह है तमिलनाडु में। ओके, कुंडलकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र जो है दोस्तों तमिलनाडु में स्थित है और 1988 में भारत तथा सोवियत संघ के बीच कुंडनकुलम में परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थापित करने हेतु एक समझौते पर हस्ताक्षर हुआ था। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चार शब्दों में से एक शब्द वर्ग समूह ऐसा है जिससे अन्य तीन सदस्य संबंधित हैं, वह वर्ग समूह पहचाने। तो दोस्तों वह है कोयला। ओके दोस्तों, कोयला जो है एक शब्द वर्ग समूह ऐसा है जिससे अन्य तीन जो है यानी कि नरम कोयला, पत्थर का कोयला और भूरा कोयला संबंधित हैं। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा इस समूह से संबंधित नहीं है? दोस्तों यहाँ पे नहीं पूछ रहा कौन सा नहीं है, तो वह है श्रीलंका। ओके दोस्तों, श्रीलंका जो है हिंद महासागर का द्वीपीय देश है और इसे जो है प्राय टीयर ड्रॉप ऑफ इंडिया कहा जाता है। म्यांमार, बांग्लादेश और जो भूटान है दोस्तों ये स्थलीय देश है, यानी कि स्थलावरुद्ध। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्न में से क्या नेपाल के मुख्य स्थलाकृतिक क्षेत्रों का हिस्सा नहीं है? तो दोस्तों वह है डेक्कन। ओके दोस्तों, डेक्कन या ढक्कन जो है मध्य भारत में स्थित प्रायद्वीपीय पठार है। इसमें जो है दोस्तों आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र एवं कर्नाटक राज्यों के आंतरिक भूभाग शामिल है और ये नर्मदा और कृष्णा नदी के मध्य स्थित है। दोस्तों तराई, पर्वत, पहाड़ियाँ और ये जो है दोस्तों नेपाल के मुख्य स्थलाकृतिक क्षेत्रों में शामिल है। याद रखिएगा, तराई, पहाड़ियाँ और पर्वत। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 2016 में अंटार्कटिका में बर्फ के नीचे छिपी हुई किस चीज़ की खोज हुई थी? तो दोस्तों वह था एक बहुत बड़ी घाटी की प्रणाली और झील। ओके दोस्तों, जनवरी 2016 में जो है जर्नल जियोग्राफी जियोलॉजी में प्रकाशित पेपर के अनुसार अनुसंधानकर्ताओं ने जो उनका दल था, एक दल ने पूर्व अंटार्कटिका में प्रिंसेस एलिजाबेथ लेड यानी पीईएल के नीचे एक बहुत बड़ी घाटी की प्रणाली और झील की खोज की गई थी। और ये जो घाटी थी दोस्तों 1000 किलोमीटर लंबी और 1000 मीटर गहरी है। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वर्तमान में दुनिया की सबसे ऊंची इमारत कौन सी है? दोस्तों आप सभी जानते हैं वह है बुर्ज खलीफा। ओके, वर्तमान में जो दोस्तों दुनिया की सबसे ऊंची इमारत है वह है बुर्ज खलीफा और इसकी जो ऊंचाई है 828 मीटर और फीट में कितनी है 2717 फीट है। और ये कहाँ पर स्थित है दोस्तों? ये है दुबई में। याद रखिएगा। और दोस्तों ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस और क्वेश्चन के लिए SSC MAKER को आप अपने दोस्तों के साथ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। हर सोशल साइट्स पेज पे कीजिए ताकि आपके साथ साथ दूसरों की भी हेल्प हो सके, तो दूसरों की भी हेल्प कीजिए दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मसाई मारा नेशनल रिजर्व कहाँ है? तो दोस्तों वह स्थित है केनिया में। Okay, Masai Mara national reserve Kenya में स्थित है और ये जो है 1510 वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में विस्तृत है। इसमें दोस्तों 90 से अधिक स्तनपायियों की प्रजातियां और पंद्रह सौ सॉरी 570 से अधिक पक्षियों की प्रजातियां पाई जाती हैं। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सन 1902 में पहली बार बड़े पैमाने पर विद्युतीय एयर कंडीशनिंग का आविष्कार और इसका प्रयोग किसके द्वारा किया गया था? तो दोस्तों वह थे विलिस कैरियर। ओके, 1902 में जो है विलिस हैविलैंड कैरियर ने विद्युत एयर कंडीशनिंग का आविष्कार किया था। इनको आधुनिक एयर कंडीशनिंग का पिता भी कहा जाता है और इस युक्ति के द्वारा जो है परिवेश के तापमान को नियंत्रित किया जाता है। याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिजली के एक सेल में कितने टर्मिनल होते हैं? तो दोस्तों आप सभी जानते हैं वह होते हैं दो। ठीक है, विद्युत सेल जो है दोस्तों एक ऐसी युक्ति या डिवाइस है जो विद्युत उपकरणों को कार्य करने के लिए विद्युत ऊर्जा की आपूर्ति करता है और लगभग सभी विद्युत सेल जो है दो टर्मिनल लगे होते हैं, एक होता है धनात्मक टर्मिनल और दूसरा होता है ऋणात्मक टर्मिनल। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक लाइट बल्ब का फिलामेंट किससे बना होता है? तो दोस्तों आप सभी जानते हैं वह बना होता है टंगस्टन का। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वे मेटल डिटेक्टर जिनसे होकर हवाई अड्डों पर लोग गुजरते हैं वह किसके द्वारा संचालित होते हैं? तो दोस्तों वह होते हैं फेराडे के नियम के आधार पर। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
हमारा लास्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है? बताइए दोस्तों। तो दोस्तों वह है बैटरी। ओके, बैटरी द्वारा जो है रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है और बैटरी कई प्रकार की होती है, किंतु सभी में जो है दोस्तों तीन मूल घटक जो है उपस्थित रहते हैं। वह कौन-कौन से बताइए। तो दोस्तों वह है धनात्मक इलेक्ट्रोड, ऋणात्मक इलेक्ट्रोड और इलेक्ट्रोलाइट। विद्युत कोश यानी जो बैटरियां होती है रासायनिक ऊर्जा भंडारित कर इसे विद्युत ऊर्जा के रूप में उपलब्ध कराती हैं। याद रखिएगा दोस्तों। तो दोस्तों ये थे General Awareness के important top twenty MCQ most important questions. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया है। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। पसंद आया तो अपने स्टडी रिलेटिव ग्रुप में शेयर ज़रूर करें और SSC MAKER को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much दोस्तों।